हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम है आकाश और आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है इस चैनल पर। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आज की कहानी एक ऐसी Murder Mystery है जो कि लगभग पिछले बहत्तर सालों से एक पहेली बनी हुई है। पुलिस को आज भी उस मुजरिम की खोज है जिसने इस कत्ल को अंजाम दिया। न जाने कितने ही जहीन दिमागी पुलिस अफसर, डिटेक्टिव और यहाँ तक कि अमेरिका की सबसे बड़ी इन्वेस्टिगेशन डिपार्टमेंट एफबीआई के कई अफसरों ने इस Murder Mystery को सुलझाने की कोशिश की, पर कोई फ़ायदा नहीं हुआ। वो कातिल कौन है, ये आज बहत्तर सालों के बाद भी एक राज बना हुआ है। आज की कहानी एक ऐसी लड़की के कत्ल की कहानी है जिसे जिंदा रहते हुए वो कामयाबी, वो शोहरत हासिल नहीं हुई जिसकी वो हकदार थी और जिसके लिए वो कोशिश कर रही थी, जो कि उसे उसकी मौत के बाद हासिल हुई। दुनिया में बहुत ही कम ऐसे केस है जिसे मीडिया ने इतनी तवज्जो दी कि लगातार चार महीनों तक उस खबर को हर अखबार के फ्रंट पेज पर छापा गया। ये अमेरिका के 22 साल की ऐसी लड़की की कहानी है जिसका सपना था कि वो हॉलीवुड में काम करे और एक कामयाब एक्ट्रेस बने। ये कहानी अपने आप में अलग इसलिए भी है क्योंकि इस केस की छानबीन के दौरान अलग अलग वक्त में लगभग 60 लोग पुलिस के पास आए और कहा कि ये कत्ल मैंने किया है। ये भी एक हैरानी वाली बात है। बात उन्नीस सौ सैंतालीस की है, जिस साल हमारा देश आज़ाद हुआ। 15 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को करीब सुबह 10 बजे बैटी बरसिंगर नाम की एक महिला अपनी तीन साल की बेटी के साथ Los Angeles के लीमेंट पार्क नाम के एक इलाके से गुजर रही होती है। जब वो लीमेंट पार्क के नॉर्थ एवेन्यू के पास पहुंचती है तो चलते चलते उसे अचानक अपने साइड की झाड़ी में एक लड़की लेटी हुई नजर आती है। उसे कुछ समझ नहीं आता तो वो थोड़ा और करीब जाकर देखती है तो उसे एक बेहद ही खूबसूरत एकदम सफ़ेद लड़की नज़र आती है। उसे लगता है कि वहाँ कोई मैनिक्विन पड़ी हुई है जिसे किसी ने वहाँ लाकर फेंक दिया है। तब वो थोड़ा और पास जाकर देखने की कोशिश करती है तो उसकी चीख निकल जाती है और डर से बदहवास होकर वो वहाँ से भागती है। उसकी वजह ये थी कि उसने जो वहाँ देखा वो यकीन करने लायक नहीं था। उसने देखा कि झाड़ी के पास एक लड़की है जो कि लेटी हुई है, उसके सर से कमर तक का हिस्सा अलग पड़ा हुआ है और कमर से नीचे का हिस्सा वहीं पे दूसरी जगह पड़ा हुआ है। यानी एक डेड बॉडी के दो हिस्से वहाँ पड़े थे पर अलग-अलग जगह पर। उसको जिसने भी मारा था उसने उसके शरीर के दो हिस्से कर दिए थे, कमर से सर तक का हिस्सा एक तरफ और कमर से नीचे का हिस्सा एक तरफ। उसके बाद वो महिला फ़ौरन वहाँ से भागती है और पास के एक घर से जाकर पुलिस को कॉल करती है। उसके बाद LAPD, Los Angeles police department फ़ौरन वहाँ पहुँचती है। लाश को देखने के बाद वहाँ की पुलिस भी दंग रह जाती है। उस लाश की एक खास बात यह थी कि उस लाश के दो टुकड़े तो किए गए थे, मगर खून का एक भी बूंद वहाँ पर नहीं था। लाश के शरीर पर एक भी कपड़ा नहीं था और उस लाश के सीने और जांघ पर कई कट्स के निशान थे और उसके चेहरे पर होठ के कोने से लेकर कान तक दोनों तरफ एक कट का निशान बनाया गया था, जैसे कोई स्माइली फेस बनाने की कोशिश करता है। उसके घुटने पर से भी एक मांस का टुकड़ा काटा गया था, जो बाद में इन्वेस्टिगेशन में पता चला कि ऐसा उसकी पहचान छुपाने के लिए किया गया था, क्योंकि वहाँ पर एक गुलाब का टैटू बना हुआ था। उसकी बॉडी से कुछ अंग भी निकाल लिए गए थे और सारा खून निकालकर बॉडी को अच्छी तरह पानी से साफ भी किया गया था। इससे पुलिस के लिए एक बात तो साफ थी कि इसका कत्ल कहीं और किया गया है और बाद में बॉडी को यहाँ लाकर फेंक दिया गया है। उसके बाद बॉडी को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया। पोस्टमार्टम में यह बात सामने आई कि मर्डर से पहले उसका बलात्कार भी किया गया था और उसके गले, हाथ और घुटनों पर रस्सी के निशान मिले, जिससे ये बात साबित होती है कि मर्डर से पहले बांधकर उसे बहुत ज़्यादा टॉर्चर किया गया था और बॉडी मिलने से तकरीबन 10 से 12 घंटे पहले उसकी मौत हुई थी। अब पुलिस ने छानबीन शुरू की तो जो सबसे पहले उनका मकसद था वो थी लाश की पहचान करना, पर उसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगा और सिर्फ 60 मिनट के अंदर उसकी पहचान सामने आ गई। और उसके दो कारण थे। पहला कि उसने एक बार किसी आर्मी विंग में जॉब के लिए अप्लाई किया था और दूसरा कि 1943 में उसे एक बार पुलिस ने अंडर एज ड्रिंकिंग के लिए अरेस्ट किया था। तब उसकी उम्र 19 साल थी, क्योंकि अमेरिका के कानून के मुताबिक आप जब तक 21 साल के नहीं हो जाते तब तक आप ड्रिंक नहीं कर सकते। उसके बाद उसे वार्निंग देकर और कुछ फाइन देने के बाद छोड़ दिया गया। तो पुलिस के पास उसके सारे फिंगरप्रिंट्स और डाटा उनके रिकॉर्ड्स में मौजूद थे। उसके बाद उस लड़की की पहचान सामने आती है। उस लड़की का नाम था Elizabeth Short, 22 साल की एक बेहद ही खूबसूरत लड़की। उसके बाद ये खबर पूरे अमेरिका में आग की तरह फैल गई। हर न्यूज़पेपर के फ्रंट पेज पर लगातार चार महीनों तक यही खबर छापी गई। उसके बाद पुलिस ने और छानबीन की तो पता चला कि Elizabeth का जन्म साल 1924 में Boston में हुआ था और ये पांच बहनें थी। Elizabeth इनमें से तीसरे नंबर की थी। इसके पिता क्लियो Short एक गोल्फ पार्क में काम करते थे। जब Elizabeth पाँच साल की थी तब इसके पिता ने इन लोगों को छोड़ दिया और Los Angeles आ गए। उसके बाद इनकी माँ फीबी Short ने इन लोगों को पाला। पिता के जाने के बाद इन लोगों का बचपन बहुत ही गरीबी में गुजरा। कभी-कभी इन लोगों के पास खाने के लिए खाना भी नहीं होता था। बचपन से ही Elizabeth का सपना था कि वो बड़ी होकर एक एक्ट्रेस बने, क्योंकि वो बहुत खूबसूरत थी, या फिर आर्मी के लिए काम करे। इसलिए उसने आर्मी में जॉब के लिए अप्लाई भी किया था। जब वो पंद्रह साल की थी तब Elizabeth ने अपने फादर को एक लेटर लिखा और उनसे पैसे मांगे। उसके पिता उसको पैसे भेजते हैं। फिर उसके बाद वो कैलिफोर्निया आ जाती है अपने फादर के पास। पर फिर उन दोनों की बनी नहीं और Elizabeth ने अपने फादर का घर छोड़ दिया और वहीं कहीं और रहने लगी और एक बार में वेट्रेस का काम करने लगी, क्योंकि उसके पास पैसों की कमी थी।
तो वो खाने के लिए रोज़ नए नए बॉयफ्रेंड बनाती थी और वो बहुत ही आज़ाद ख्यालों की थी। उसका ये रोज़ का काम था कि नए नए बॉयफ्रेंड बनाना, उनके साथ घूमना, शराब पीना और हॉलीवुड में फ़िल्मों के लिए ऑडिशन देना। क्योंकि वो बेहद खूबसूरत थी तो उसे बॉयफ्रेंड ढूँढने में भी कोई परेशानी नहीं होती थी। इसी बीच उसकी एक रिलेशनशिप भी सामने आई जो कि काफ़ी दिनों तक चली, जिसके साथ उसका रिलेशनशिप था। वो यूएस आर्मी एयरफोर्स में एक अफसर था। उसका नाम था मैथ्यू Michel Gordon. इन दोनों के बीच काफ़ी दिनों तक एक अच्छी रिलेशनशिप चली और मैथ्यू ने Elizabeth को एक लेटर में शादी के लिए प्रपोज भी किया था और Elizabeth ने तुरंत उसका जवाब हाँ में दिया था। पर बाद में एक प्लेन क्रैश में उसकी मौत हो जाती है। Elizabeth के कत्ल के बाद पुलिस ने मैथ्यू के परिवार वालों से भी इस बारे में बात की, पर उन लोगों ने इस रिलेशनशिप की बात को मानने से इनकार कर दिया। ये केस मीडिया में बहुत पॉपुलर हो गया था तो मीडिया ने Elizabeth Short को एक नया नाम दिया, क्योंकि वो ज़्यादातर काले रंग के कपड़े पहनती थी और अपने बालों में Dahlia नाम का एक खूबसूरत फूल लगाया करती थी। इसलिए उसे जो नाम दिया गया वो था द Black Dahlia. इसके बाद ये नाम पूरे अमेरिका में फैल गया। कई लोग कहते हैं कि 1946 में एक बहुत ही पॉपुलर मूवी आई थी जिसका नाम था द ब्लू Dahlia. शायद इस वजह से भी उसका ये नाम पड़ा। इसी बीच पुलिस को अपनी इन्वेस्टिगेशन में कातिल का कोई सुराग नहीं मिला था। बस उनकी पड़ताल में एक ही चीज़ साबित हुई थी कि जिसने भी ये मर्डर किया है वो कोई प्रोफेशनल डॉक्टर ही है, क्योंकि जिस तरीके से बॉडी को दो भागों में काटा गया था और उसके फेस पर बड़ी ही सफाई से जो कट का निशान बनाया गया था वो एक सर्जिकल ब्लेड से काटा गया था और ये काम कोई प्रोफेशनल सर्जन ही कर सकता है। उसके बाद अमेरिका की सबसे बड़ी इन्वेस्टिगेशन डिपार्टमेंट एफबीआई को भी इस केस में शामिल किया गया। एफबीआई ने भी सब कुछ खंगाल लिया पर उन्हें भी कुछ नहीं मिला। एफबीआई ने यूनिवर्सिटी ऑफ सदर्न कैलिफोर्निया के लगभग 300 मेडिकल स्टूडेंट से बात की कि कहीं उन्हें कोई कनेक्शन मिल जाए, पर कोई फ़ायदा नहीं हुआ। और मीडिया जिस तरीके से इस केस को हाईलाइट कर रही थी उसकी वजह से इस केस को सॉल्व करना Los Angeles police department और एफबीआई के लिए और ज़्यादा चैलेंजिंग होता जा रहा था। उसके बाद पुलिस के पास अचानक से अलग-अलग वक्त में लोग आने लगते हैं और कहते हैं कि ये कत्ल मैंने किया है। पुलिस को भी लगता है कि चलो अब ये केस सॉल्व हो जाएगा, पर जब उन लोगों के बयान दर्ज किए गए और पड़ताल की गई तो उन लोगों के टाइम, उनकी लोकेशन उस केस के हिसाब से मैच नहीं हुए और फिर बाद में पुलिस को उन लोगों को छोड़ना पड़ा। ऐसे लगभग 60 लोग पुलिस के पास आए। बाद में पता चला कि वो लोग सिर्फ पॉपुलर होने और ताकि न्यूज़पेपर में उनकी तस्वीर छपे इसलिए आते थे। और ये इन्वेस्टिगेशन चली रही थी कि इसी बीच Los Angeles के न्यूज़पेपर के पास एक कॉल आता है और वो कहता है कि आप जिसे ढूँढने की कोशिश कर रहे हैं वो कातिल मैं हूँ और मैंने ही Black Dahlia का खून किया है। अगर आपको यकीन नहीं होता तो आपको एक कुरियर मिलेगा जिससे आपको यकीन हो जाएगा। उसके बाद 23 फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को बॉडी मिलने के नौ दिन बाद उस न्यूज़पेपर के पास एक कुरियर आता है, जिसमें वो कातिल Elizabeth Short के कुछ पर्सनल चीज़ें भेजता है। उस कुरियर में Elizabeth की कुछ तस्वीरें, उसका बर्थ सर्टिफिकेट, उसका बिजनेस कार्ड और एक एड्रेस बुक था, जिसमें से कुछ पेज गायब भी थे। उसके बाद ये बात एफबीआई को बताई जाती है और एफबीआई उन सभी चीज़ों को फॉरेंसिक एक्सपर्ट के पास भेज देती है और उस एड्रेस बुक में लिखे गए लगभग पचहत्तर सस्पेक्ट को पुलिस उठा के पूछताछ करती है, पर इसमें भी पुलिस को कोई कामयाबी हासिल नहीं हुई। ज़्यादातर लोगों का कहना था कि वो Black Dahlia से कुछ समय के लिए ही मिले थे, कोई उसे डेट पर मिला था तो कोई बार में। उसके बाद वो कातिल एक लेटर और भेजता है जिसमें लिखा था कि मुझे ढूंढने की कोशिश मत करना। बाद में ऐसे तेरह लेटर्स वो पुलिस के पास भेजता है और सभी लेटर से पेट्रोल की मदद से सारे फिंगरप्रिंट्स मिटा दिए गए थे। मगर एक लेटर में फोरेंसिक टीम को फिंगरप्रिंट मिलता है और बाद में उस फिंगरप्रिंट को सारे सस्पेक्ट से मिलाकर देखा गया, पर किसी से भी वो फिंगरप्रिंट मैच नहीं हुआ। उसके बाद ये इन्वेस्टिगेशन ऐसे ही चलती रही और बाद में ये लेटर आने का सिलसिला भी ख़त्म हो गया और धीरे धीरे ये केस ठंडा पड़ गया। आज लगभग तिहत्तर साल हो गए हैं इस केस को, पर पुलिस को कोई कंक्लूसिव एविडेंस नहीं मिला उस कातिल के बारे में। पिछले तिहत्तर सालों में जो भी पड़ताल हुई उनमें से तीन ऐसे सस्पेक्ट थे जो इसके गुनहगार हो सकते थे। पहला सस्पेक्ट था Robert Red Manley, जो कि एक बिजनेसमैन था। वो Black Dahlia से उसकी मौत से एक महीने पहले ही मिला था और पिछले एक महीने से इन दोनों की रिलेशनशिप चल रही थी। रॉबर्ट ने Elizabeth को एक डेट के लिए San Deago बुलाया था। डेट खत्म होने के बाद रॉबर्ट Elizabeth को अपनी गाड़ी से 9 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को शाम को लगभग 6 बजे Los Angeles के एक बिल्टमोर होटल में छोड़ता है। और ये आखिरी दिन था और आखिरी जगह जब Elizabeth को किसी ने भी जिंदा देखा था। उसके सात दिन बाद उसकी लाश लीमेंट पार्क में मिलती है। उसके बाद एफबीआई ने रॉबर्ट को उठाया और पूछताछ की और उसका लाई डिटेक्टर टेस्ट भी कराया, पर वो उसमें पास हो गया। पुलिस को लगा कि रॉबर्ट ने ही 9 से 15 तारीख तक उसे कहीं रखकर टॉर्चर किया और बाद में उसका मर्डर कर दिया। उन्नीस सौ चौवन में उसका नारकोटिक टेस्ट भी कराया गया और वो इसमें भी क्लियर हो गया और पुलिस के हाथ कुछ नहीं लगा। हालांकि 9 जनवरी 1986 को उसकी एक एक्सीडेंट में मौत हो गई, ठीक उसी तारीख को जिस दिन Black Dahlia को आखिरी बार देखा गया था। ये भी एक चौंकाने वाली बात है। 1997, उन्नीस सौ सत्तानवे में एक डिटेक्टिव का इंटरव्यू किया गया जिसका नाम था Ralph Asdel.
जो कि इस ओरिजिनल केस के आखिरी डिटेक्टिव थे। उनके इंटरव्यू के अनुसार उन्होंने उस कातिल को ढूंढ लिया था, जो कि दूसरा सस्पेक्ट था और जो इस कत्ल का गुनहगार हो सकता था। डिटेक्टिव ने इंटरव्यू में खुलासा किया कि उसने Black Dahlia की बॉडी मिलने के एक हफ्ते के अंदर ही कातिल को ढूंढ लिया था। उसे कुछ टिप्स मिले थे कातिल के बारे में और उसे अपने सोर्स से ये भी पता चला कि जिस रात वहां पर लाश फेंकी गई थी उस रात वहां पर एक काले रंग की कार देखी गई थी और उस कार को बाद में उसने ढूंढ भी लिया था, जिसे छुपाने के लिए कार मालिक ने उसे दोबारा से पेंट भी कराया था। पर क्योंकि उसके पास कुछ पुख्ता सबूत नहीं थे, बस कुछ टिप्स के अलावा, इसलिए वो उस कातिल तक पहुंचने में असंभव रहा। पर उसने ये दावा किया कि उस रात जिस आदमी को देखा गया था और जिसकी वो कार थी, वो ही Black Dahlia का असली कातिल था। अब तीसरा और सबसे अहम सस्पेक्ट था डॉक्टर George Hodel. इस केस की तफ्तीश के दौरान कई बार George Hodel से पूछताछ की गई, पर सिर्फ Steve Hodel के अलावा किसी ने भी पुख्ता तौर पर उसे Black Dahlia का कातिल नहीं माना। Steve Hodel उन डिटेक्टिव में से था जिसने इस केस पर काम किया था। वो लगभग 300 से ज़्यादा केस पर काम कर चुका था। 1999, 1999 में Steve Hodel ने एक किताब लिखी और उसमें दावा किया कि Black Dahlia का कातिल और कोई नहीं बल्कि उसका अपना पिता डॉक्टर George Hodel ही है, और इसके पीछे कई कारण थे। सबसे बड़ा कारण था उसका डॉक्टर होना। उसका पिता George Hodel एक बहुत ही अमीर डॉक्टर था और Los Angeles में उसका एक अपना प्राइवेट क्लिनिक भी था। उसने अपने घर में एक सीक्रेट रूम भी बना रखा था जहां पर वो लोगों का इलाज करता था और उस रूम में बिना उसकी इजाज़त के किसी का भी जाना अलाउड नहीं था। हालांकि वो एक प्रोफेशनल सर्जन नहीं था, पर उसने कई मेडिकल कॉलेज से सर्जन बनने की ट्रेनिंग ली थी। 1991, 1991 में डॉक्टर George Hodel के मरने के बाद उसके बेटे को उसके सामान में से दो तस्वीरें मिली थी, जो कि उसे लगता था कि वो Black Dahlia की फ़ोटो है। बाद में उन फोटो को फॉरेंसिक एक्सपर्ट से दिखाया गया तो उन्होंने 85% तक दावा किया कि ये Elizabeth की तस्वीर नहीं है। पर 2014 में एक अलग एक्सपर्ट ने फेशियल रिकॉग्निशन सॉफ्टवेयर की मदद से ये साबित किया कि 90 से 95% तक ये Elizabeth Short की ही तस्वीर है। ये फोटो मिलने के बाद Steve Hodel ने इस केस के बारे में और ज़्यादा छानबीन करी तो उसे पता चला कि उसके पिता George Hodel और Black Dahlia के बीच लव रिलेशनशिप थी और एक बार वो दोनों डाउनटाउन Los Angeles के एक होटल में साथ भी देखे गए थे। Steve Hodel ने दावा किया कि George Hodel ने Black Dahlia के मर्डर के तीन हफ्ते बाद 10 फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को जीन फ्रेंच नाम की एक और लड़की का मर्डर किया था। उसकी मौत का कारण भी बिल्कुल Black Dahlia जैसा था और उसकी बॉडी भी एक पार्क में खाली जगह पर मिली थी और उसकी बॉडी पे लाल रंग की लिपस्टिक से दो अल्फ़ाबेट लेटर BD लिखा हुआ था, जो कि शायद Black Dahlia को इंडिकेट कर रहा था। बाद में उस शब्द BD को कई हैंड राइटिंग एक्सपर्ट को दिखाया गया और काफ़ी एक्सपर्ट ने यह माना कि वो हैंड राइटिंग सेम उस हैंड राइटिंग से मैच होते हैं जो लेटर्स कातिल ने पुलिस के पास भेजे थे। एक जगह उसने ये भी दावा किया कि डॉक्टर George Hodel ने 9 जनवरी 1947 को अपने घर की मरम्मत कराने के लिए बजरी की कई बोरियां मंगाई थी, ठीक एक हफ्ते पहले, जिस दिन आखिरी बार Elizabeth Short को देखा गया था। और पुलिस के मुताबिक ये बात भी पता चली कि Black Dahlia की बॉडी के पास उन्हें कुछ खाली बोरियां भी मिली थी, जो कि शायद उस लाश को वहां लाने के लिए इस्तेमाल की गई थी। George Hodel के पास एक काले रंग की 1936 पैकर्ड कार भी थी, जो कि बिल्कुल सेम कार थी जो उस रात वहां पर देखी गई थी। स्टीव ने यह भी बताया कि George Hodel का एक दोस्त था Man Ray नाम का, जो कि एक आर्टिस्ट था, और जिस हालत में Black Dahlia की लाश मिली वो Man Ray की कुछ पेंटिंग से प्रभावित थी और George Hodel भी एक आर्टिस्ट बनना चाहता था। तो क्या Black Dahlia का जैसे मर्डर हुआ और उसकी बॉडी जिस हालत में पाई गई, वो क्या सिर्फ George Hodel के आर्टिस्ट बनने की सनक का एक एक्सपेरिमेंट था? ये आज भी एक राज बना हुआ है। Steve Hodel की एक छोटी बहन थी तमार Hodel. उसने एक बार George Hodel पर यौन शोषण और बलात्कार का आरोप लगाया था, पर सबूतों के अभाव में कोर्ट ने George Hodel को इन आरोपों से बरी कर दिया। उसके बाद 1950 में 1950 में George Hodel Los Angeles छोड़ फिलीपींस में बस गया और ठीक उसके 17 साल बाद 1967 में मनीला फिलीपींस के एक पार्क में खाली जगह पर पुलिस को एक डेड बॉडी मिलती है, सेम जैसे Black Dahlia की मिली थी। और जहां वो बॉडी मिली थी उससे महज आधा किलोमीटर दूर George Hodel का घर था, जहां वो फिलीपींस में रहा करता था। इसे सिर्फ एक संयोग नहीं कहा जा सकता। बाद में एक न्यूज़ रिपोर्टर ने भी इस केस को स्टडी करने का फैसला किया तो उसे केस की जो फाइलें दी गई उसमें सारे सस्पेक्ट की तस्वीर लगी थी और जो फोटो पहले पेज पर लगी थी वो थी डॉक्टर George Hodel की। उसे ये भी पता चला कि George Hodel जब तक अमेरिका में था LAPD उसकी जासूसी करवा रही थी और पुलिस ने उसके घर में माइक्रोफोन भी छुपा रखे थे ताकि उसकी बातों को सुन सके। Los Angeles Police Department ने लगातार 40 दिनों तक जॉर्ज की बातें सुनी थी, पर उस रिपोर्टर को वो रिकॉर्डिंग्स वहाँ नहीं मिली। बस उसे एक रिकॉर्डिंग क्लिप मिली जिसमें उसने George Hodel को ये कहते पाया कि मान लो कि Black Dahlia को मैंने ही मारा है, पर वो इसे कभी साबित नहीं कर पाएंगे क्योंकि उसके लिए उन्हें मेरी सेक्रेटरी से बात करनी होगी और अब वो उससे बात नहीं कर सकते क्योंकि वो तो मर चुकी है। बाद में ये सारी बातें उस रिपोर्टर ने अपने अखबार में छापी। उसके बाद 1950 में पुलिस ने किसी भी नतीजे पर नहीं पहुंचने के कारण इस केस को बंद कर दिया। उसके कुछ सालों बाद इस केस पर फिर से इन्वेस्टिगेशन हुई, पर कोई फ़ायदा नहीं हुआ क्योंकि वो सारे सबूत, वो लेटर्स जो उस कातिल ने पुलिस को भेजे थे और वो सारी रिकॉर्डिंग्स एक बड़े ही फिल्मी अंदाज में पुलिस डिपार्टमेंट से गायब हो गए। उस वक्त LAPD का करप्ट होने की बात भी कई बार उठी, मगर उस केस का असली गुनहगार कौन है ये कभी पता नहीं चला। आज लगभग तिहत्तर साल हो चुके हैं, मगर उस कातिल का इंतजार पुलिस को आज भी है। अमेरिका के इतिहास में कुछ ही ऐसे केस हुए हैं जो कभी अपने अंजाम तक नहीं पहुँचे और Black Dahlia का केस भी उन्हीं में से एक है। इस कहानी को सुनने के बाद मुझे लगता है कि आप लोगों के दिमाग भी चलने लगे होंगे। तो कमेंट बॉक्स में लिखें कि आपके हिसाब से Black Dahlia का कातिल कौन है। तो यही थी आज की कहानी। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर आपको कहानी पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर कहानी कुछ ज़्यादा ही अच्छी लगी हो तो इसे अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर भी करें और बेल आइकन को दबाकर ऑल पे क्लिक जरूर करें ताकि आपको आगे आने वाली मेरी हर कहानी की अपडेट मिले और आप कोई भी कहानी मिस ना करें। मैं आपसे मिलूंगा अगली कहानी में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Thank you very much.